हेलो फ्रेंड्स वेलकॉम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिससे आप अपने चेहरे को बढ़ती उमर से वापिस लाकर जवान खुबसूरत बना सकते हैं कितना ही नहीं अगर आपके चेहरे की सॉफ्टनेस हो गई है बेजान पना गया है रूखा पना गया है और आप चाहते हैं कि आपका चेहरा एक्टम से पहले के जैसा हो जाए जैसे कि बच्चों भी सॉफ्ट स्किन होती है तो एक ऐसा नुस्खर शेयर करूंगे और मैंने इस से अपने फ्रेस पर अपलाई किया है यकीन मानिये मेरे चेहरे पर बहुत सॉफ्टनेस आ गया है और मेरे गाल ऐसे हो गया है जैसे बच्चों के होते हैं याने की सॉफ्ट और बुलाया तो चलिए मैं भी आपको बताती हूँ कि आपको आखिर करना क्या है जिससे आपकी स्क्रीन एकदम से सॉफ्ट और मुलाया हो जाए तो गाइस अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पर नहीं है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चुरबाजू के बेल आइकन को भी ओन कीजिए ताकि आपको मेरे नए फीडिय करएरेार इसे तरह से मिलते रहें तो सबसे पहले आपको लेना है और यह तो सबसे पहले है कोई भी क्रीव कुल और आपको वह क्रीव देना है बीडिय या ले लीजी जे देखिए गाइस मात्र इतनी सी क्रीम आपको लेनी है और इस क्रीम का फाइदा देखिए कि आपकी चेहरे को जवान खुबचूरत सोफटनेस बना देगी आपकी चेहरे की खोई हुई नमी रूखापन वापिस ला देगी तो मात्र इतनी सी क्रीम आपको लेनी है और इसमें अब आपको एड़ करना होगा कुछ ऐसे चीज को जिससे आपकी सोफटनेस वापिस आ जाए मैं इसमें एड़ कर रही हूँ कोफी पाउडर को आपको भी एक कोफी पाउच लेना है इस तरह से और आपको इसमें पो एड़ कर देना होगा अब आप इसे अच्छे से मिक्स कीजे या तो आप चम्मच की साईता से मिक्स कीजे या फिर उंगली से भी आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा मिक्स करने के बाद मात्रे एक मिनिन इसे छोड़ दीजिए ताकि कोफे की अंदर जो थोड़े दाने होते हैं वो भी घुल जाए उसके बाद आपको इसे अपने फेस पर अपलाई करना है लगाना आपको कैसे है सबसे पहले आपको अपने चेहरे को मार्मल वाटर से वाश कर लेना है उसे पोच लेना है और ओसके बाद आप इसे अपलाई कीजिये आप बीस मिनट के लिए बीस मिनट तक लगाकर अपने फेस पर इसे ऐसी ही छोड़ दीजिएगा उसके बाद आप अपने चेहरे को वाश कर ले जहेगा अगर आपका रोजाना बाहर आना जाना होता है दूल पल्लूशन बाहर आने जाने से यमारी स्किन की अंदर चरी जाती है तो वीक में दो बार इसका जरूरी उस कीजिए आप एकदम जवान खुबसूरत और यंग बने रहेंगे कोई भी आपकी उमर नहीं जान पाएगा कि उमर कितनी हो चुकी है आप बहुती कम उमर के ही हमेशा नजर आएंगे तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और सबके साथ शेयर भी कीजिएगा और चैनल को भी प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे मिलतें नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों